साथियों, Madhya Pradesh भाजपा ने हर क्षेत्र, हर वर्ग के लिए शानदार संकल्प पत्र जारी किया है। मैं Madhya Pradesh भाजपा के नेतृत्व को बधाई देता हूं। ये संकल्प पत्र Madhya Pradesh के लोगों का विकास पत्र है। हर आदिवासी बाहुल्य ब्लॉक में Eklavya आदिवासी आवासीय विद्यालय, हर आदिवासी जिले में एक मेडिकल कॉलेज, लाडली बहनों को आर्थिक सहायता के साथ साथ पक्के आवास, धान और गेहूं किसानों के MSP के लिए भी MP भाजपा की गारंटी की वाहवाही हो रही है, चारों तरफ जय जयकार हो रहा है। वन उपजों को लेकर, तेंदुपत्ता की खरीद को लेकर जो संकल्प लिया गया है, उससे भी बहुत सारे आदिवासी परिवार को लाभ होगा। कांग्रेस तो अपने जमाने में, आज जो भाषण झाड़ते हैं ना नेता उनके आकर के, उनको उनके अपने पापों की भी याद नहीं है। कांग्रेस तो सिर्फ, आप हैरान हो जाएंगे सुनकर के, 6 या 7 वन उपजों पर ही MSP देती थी। जरा बोलेंगे कितने, कितनी वन उपज को MSP देती थी? कितनी? सब बोलिए जरा, कितनी? 6 या 7, कितने? जबकि भाजपा वन उपज, कितनी वन उपज को MSP देती है मालूम है आपको? 90 वन उपज को ये भाजपा MSP देती है। कितनी? कितनी? साथियों, हमारे देश में करीब 2.5 करोड़ ऐसे छोटे किसान हैं जो मोटा अनाज उगाते हैं। मोटा अनाज उगाने वाले ऐसे करोड़ों छोटे किसानों के बारे में पहली बार भाजपा ने ही सोचा है। हमने मोटे अनाज को श्री अन्न की पहचान दी है। भाजपा का भाजपा का प्रयास है श्री अन्न को पूरी दुनिया को बाजार में ले जाना है।
आपको मालूम होगा मैं अमेरिका गया था, व्हाइट हाउस में जो खाना परोसा गया ना, वो भी मोटे अनाज से बना हुआ था। अभी जी ट्वेंटी में दुनिया भर के बड़े बड़े लीडर आए थे, सबको भी मेरे छोटे छोटे किसान जो खेती करते हैं ना, वो मोटा अनाज खिलाया था, ताकि पूरी दुनिया में ये मेरा मोटा अनाज पहुंचे। वो श्री अन्न है, सुपर फूड है। अब फाइव स्टार होटल में भी लिखते हैं सुपर फूड, ये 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 मिलेगा। ये काम मोदी करता है। हमारे मक्का किसानों को बेहतर कीमत मिले, इसके लिए आज मक्के का निर्यात भी हो रहा है, रिकॉर्ड निर्यात हो रहा है, दुनिया के देशों में जा रहा है। भाजपा पूरे देश में इथेनॉल प्लांट भी लगा रही है। मक्के में से इथेनॉल बनाना, जिससे गाड़ी चलती है, पेट्रोल से जैसे गाड़ी चलती है ना, मक्के से बने इथेनॉल से चलाते हैं अब। और उसके कारण किसानों को भी मक्के का ज्यादा पैसा मिलना शुरू हुआ है।